नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचे दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहधी महतो पूर्ण जानकारी को ले करके जिहाँ आज का हमारा टॉपिक है सिर्फ एक चीकू आपको इन छे अद्भूत फायदों से उत्प्रोत कर देगा चीकू खाओ ज भारत वर्श जैसे विशाल देशों में चीकू की कई सारी प्रजातों पाई जाते हैं समानीन तह एक चीकू का वजन सो से उपचास ग्राchron तक होता है किन्तु इनका आकार प्रजातियों के अनुसार अलग-अलग हो सकता है आकार प्रकार से आगे बात करें तो चीकू का भारते फलों में एक विशिष्ट स्थान है और संपून देश में समान रूप से और चाव के साथ खाया जाता है इन सब के अतिरिक्ते चीकू में बहुत से स्वास्थे लाव भी छीपे हुए होते हैं जो हम जान देंगे आज आखों को सुधारता है यह जब चीकू के स्वास ततों में से एक है चीकू के इस लाव को पाने के लिए रोज एक या दो चीकू का सेवन किया जाना चाहिए हड्यों को मजबूत करता है जिहां चीकू में कैलशियम फासफोरस और आयरन ततों पाये जाते हैं और यह तीनों ही ततों हड्यों को मजबूत बनाने के लिए सब पूरे चीकु फल में घुलनशील फाइवर मौजूद होता है जो पुरानी से पुरानी कब्ज में भी नियमित सेवन किये जाने पर लाफ करता है यदि चीकु के साथ पके पपीते का भी सेवन किया जाए और बाद में बहुत थोड़ा सा गुनगुना पानी पिया जाए तो यह प्रियोग बहुत ही उत्तम लाफ प्रदान करता है गर्भावस्था में अत्यंत लाफ कारी होता है गर्भावस्था के समय जरूरी मुख्यतत्व जैसे की कैल्शियम आयरन विटामिन बी इत्यादी चीकु में पाए जाते हैं साथ ही इसका विशिष्ट स्वाद गर्भ वाले शिष्ट दोनों को ही मजबूत बनाता है उर्जा का श्रोत चीकु में ग्लुकोज के अव्याव बहुत ही ज्यादा मात्रा में पाए जाते हैं जिस कारण से चीकु सेवन किये जाने पर तुरंत ही शरीर को उर्जा की पूर्ती हो जाती है भूख को कम करता है चीकु क लगने की वजह से जादा खाते रहते हैं और इस कारण से उनका वजन बढ़ने लगता है यदि वह भूख लगने पर चार से पांच चीकु का सेवन करें तो शरीर में लंबे समय तक उर्जा बनी रहेगी और भूख भी नहीं लगेगी चीकु में ग्लुकोज बहुत ही प् सार ही करें आयरवेद के माध्यम से दी गई यह हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगर अच्छी हो और अच्छी लगी आपको तो जरूर अपने दोस्तों के साथ सेवर तो जरूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जिहां दोस्तों तो यह थी आज की जानकारी आप सभी के लिए चीकू के फायदों से रिलेटेड अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहदी महतों पूर्ण जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों